Bank of Bahrain and Kuwait bank में अपना Online saving account कैसे ओपन करें। दोस्तों, इंटरनेशनल सेविंग अकाउंट ओपनिंग करने की ये हमारी दसवीं वीडियो है। आज की वीडियो के माध्यम से मैं आपको कंप्लीट स्टेप बाय स्टेप पूरा प्रोसेस बताऊंगा कि कैसे आप इस बैंक में आसानी से घर बैठे कैसे अकाउंट ओपन करेंगे। इस बैंक में अकाउंट ओपन करने के लिए आपके पास में क्या क्या डॉक्यूमेंट होने चाहिए, एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या लगेगा, इस बैंक की ब्रांचेज आपको इंडिया में कहां कहां पर देखने को मिल जाएगी। यदि आप इस बैंक में अपना अकाउंट ओपन करना चाहते हैं तो ऐसे में आप इस बैंक को कैसे ओपन कर पाएंगे, तो सभी जानकारी इस वीडियो में दी जाएगी। दोस्तों, यदि आप पहली बार हमारे चैनल पर विजिट कर रहे हैं तो मेक श्योर चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कर दीजिए, क्योंकि इस चैनल पर अभी आपको इंटरनेशनल सेविंग अकाउंट कैसे ओपन कर सकते हैं घर बैठे, इसके बारे में वीडियो सीरीज चली हुई है। तो मेक श्योर आप उस प्ले लिस्ट को जाकर चेकआउट कर सकते हैं, जहां पर आपको अलग अलग बैंकों के सेविंग अकाउंट ओपनिंग करने के बारे में जानकारी दी गई है कि कैसे आप भारत में रहकर कैसे आप इंटरनेशनल बैंक में अपना सेविंग अकाउंट ओपन करेंगे। तो चलिए गाइस, बताता हूँ कैसे आपको bank of bahrain में अपना सेविंग अकाउंट ओपन करना है। इसके लिए आप अपने मोबाइल में कोई भी एक ब्राउज़र को ओपन करेंगे और जस्ट गूगल पे सर्च करेंगे bank of Bahrain and Kuwait. जैसे आप इतना सर्च करेंगे, इसके बाद आपके सामने इस तरीके से यूज़र इंटरफेस देखने को मिल जाता है। यहाँ पे आपको एक सेविंग अकाउंट करके एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, तो जस्ट आपको सेविंग अकाउंट पर क्लिक कर देना है। जैसे आप सेविंग अकाउंट पर क्लिक करेंगे, इसके बाद यहाँ पे आपको जस्ट यहाँ पे अभी आप देख सकते हैं सेविंग अकाउंट करके एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है। अगर आप करंट अकाउंट ओपन करना चाहते हैं तो वो भी ओपन कर सकते हैं, बेसिक सेविंग अकाउंट ओपन करना चाहते हैं तो वो भी आप यहाँ पे अकाउंट को ओपन कर पाएंगे। तो गाइस, अभी हम बात करने वाले सेविंग अकाउंट के बारे में, तो यहाँ पे जस्ट आपको सेविंग बैंक अकाउंट पर क्लिक कर लेना होगा। जैसे आप इस पर क्लिक करेंगे, थोड़ा सा पेज को स्क्रॉल डाउन करेंगे, यहाँ पे आपको फीचर्स एंड बेनिफिट्स के बारे में बताया हुआ है। जैसे कि यहाँ पे आपको फ्री चेकबुक की फैसिलिटी देखने को मिल जाती है, फ्री एटीएम कार्ड की सुविधा देखने को मिल जाती है, आप विड्रॉल कर सकते हैं, बैलेंस इंक्वायरी कर सकती है, एनपीसीआई नेटवर्क की सुविधा भी यहाँ पे आपको देखने को मिल जाती है। साथ ही साथ गाइस, आप एनीवेयर बैंकिंग और सी बी एस प्लेटफॉर्म की सहायता से आप इन सभी फैसिलिटीज़ का यूज़ कर सकते हैं, कैश डिपॉजिट कर सकते हैं, कैश निकलवा सकते हैं। अगर भारत में ब्रांचेस की बात की जाए तो मुंबई में, हैदराबाद में, अलुवा में, तो कई सारे सिटी में इस बैंक की ब्रांचेस देखने को मिल जाती है। साथ ही साथ न्यू दिल्ली में यदि आप रहते हैं तो वहाँ पर भी आपको इसकी ब्रांचेस देखने को मिल जाएगी। यदि आप फिक्स डिपॉजिट वगैरह करना चाहते हैं तो इस बैंक में वो भी ईजिली कर पाएंगे। यहाँ पे आपको इंटरेस्ट हाफ अर्ली देखने को मिल जाता है और यहाँ पे एवरेज मंथली बैलेंस बताया गया है कि आप पाँच हज़ार रुपये से अपना सेविंग अकाउंट ओपन कर सकते हैं। यहाँ पे आपको एक no frill zero balance saving account की सुविधा भी देखने को मिल जाती है, जिसमें आपको किसी भी तरह का बैलेंस अकाउंट ओपनिंग करते समय किसी भी तरह का बैलेंस नहीं रखना होता, तो आप उस बैंक अकाउंट की तरफ भी जा सकते हैं जिसे आप आसानी से ओपन कर सकते हैं। नॉमिनेशन की फैसिलिटी भी यहाँ पे आपको देखने को मिल जाती है। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया यदि बात की जाए तो यहाँ पे बताया कि कोई भी व्यक्ति अपना सेविंग अकाउंट ओपन कर सकता है। अगर आप जॉइंट अकाउंट ओपन करना चाहते हैं तो वो भी अकाउंट ओपन कर पाएंगे। Hindu undivided families association, club, trust, society, चैरिटियन इंस्टीट्यूट। तो सभी गाइज यहाँ पे अपना Saving Account ओपन कर सकते हैं। अकाउंट ऑपरेशंस यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं कि मिनिमम बैलेंस आप एक हज़ार रुपये से अपना Saving Account ओपन कर सकते हैं और यहाँ पे आपको क्वार्टरली मैनेज करना होगा, पाँच हज़ार रुपये तक बैलेंस मेंटेन करना होगा। साथ ही साथ गाइस यहाँ पे डॉक्यूमेंट भी बताइए कि आपके पास में आइडेंटिटी प्रूफ डॉक्यूमेंट होने चाहिए, प्रूफ ऑफ एड्रेस डॉक्यूमेंट होने चाहिए, सेल्फ चेक बुक की सुविधा भी यहाँ पे देखने को मिल जाती है कि आप चेक बुक वगैरह चेक्स वगैरह है वो तो आप उससे इस बैंक में पेमेंट कर सकते हैं। साथ ही साथ ये टू पासपोर्ट साइज़ फ़ोटोग्राफ यहाँ पे लगने वाले हैं। तो ये कुछ डॉक्यूमेंट है जो कि आपके पास होने चाहिए यदि आप अपना Bank Account ओपन करना चाहते हैं इस बैंक में। तो गाइस यहाँ पे सभी चीज़ें बताई हुई है। तो चलिए अभी मैं आपको बताता हूँ कि अकाउंट को आखिरकार कैसे ओपन करना है। तो यहाँ पे आपको जस्ट जैसे कि थोड़ा सा पेज को ऊपर करेंगे तो यहाँ पे आपको एक न्यू यूज़र करके एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो जस्ट आपको न्यू यूज़र पर क्लिक करेंगे। जैसे आप न्यू यूज़र पर क्लिक करेंगे यहाँ पे एक पीडीएफ डाउनलोड हो जाएगी। जैसे पीडीएफ डाउनलोड हो जाती है तो यहाँ पे गाइस अभी आपको एक एप्लीकेशन फॉर्म देखने को मिल जाता है। तो जस्ट आप इस एप्लीकेशन फॉर्म में दी गई जानकारी को आप एंटर करेंगे। जैसे कि यहाँ पे आप अपना नाम एंटर करेंगे, अपना एड्रेस एंटर करेंगे, डेट ऑफ बर्थ डालेंगे, ईमेल आईडी यहाँ पे डालेंगे, यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर एंटर करेंगे, मदर्स नेम एंटर करेंगे, अपना जो अकाउंट जो भी अकाउंट ओपन करना चाहते थे वो अकाउंट ओपन करेंगे। और साथ ही साथ गाइस यहाँ पे थोड़ा सा नीचे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे एक ही एप्लीकेशन फॉर्म है जिसे आप यहीं से डाउनलोड कर सकते हैं। यहाँ पे जो टर्म्स ऑफ कंडीशन है तो आपको इन टर्म्स ऑफ कंडीशन को रीड कर लेना है सभी को। जैसे आप इन सभी को रीड कर लेते हैं। अब अकाउंट ओपन करने के लिए गाइस यहाँ पे थोड़ा सा बैक कर लेना है आपको इसी तरीके से। तो अकाउंट को ओपनिंग करने के लिए थोड़ा सा बैक करेंगे तो इस तरीके से नीचे आएँगे तो यहाँ पे क्लिक here to forms करके एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो यहाँ पे आपको एक एप्लीकेशन फॉर्म देखने को मिल जाएगा। तो सबसे पहले आप थोड़ा सा पेज को स्क्रॉल डाउन करेंगे, यहाँ पे आपको थर्ड नंबर पे एक ऑप्शन देखने को मिलता है अकाउंट ओपनिंग फ्रॉम इंडिविजुअल। तो जस्ट आपको इसी ऑप्शन पर क्लिक कर लेना है। जैसे आप इस ऑप्शन पर क्लिक करेंगे इसके बाद एक और एप्लीकेशन फॉर्म डाउनलोड हो जाएगा। तो वह जो पहले एक एप्लीकेशन फॉर्म था उस एप्लीकेशन में मांगी गई जानकारी को आप एंटर कर लेंगे। इसके बाद गई जो ये एक एप्लीकेशन फॉर्म है, जैसे कि यहाँ पे आपको सबसे पहले ब्रांचेस देखने को मिल जाती है, तो इसको बीबी के बैंक बोल सकते हैं यहाँ पे। जैसे कि इसकी ब्रांचेज है, जैसे कि मुंबई में यदि आप रहते हैं तो मुंबई, हैदराबाद हो गया, या फिर एलुआ हो गया, या फिर न्यू दिल्ली हो गया। तो यहाँ पे कुछ इस बैंक की ब्रांचेज है जो जिस भी आप सिटी में है तो वहाँ पर आप इसे ईज़िली आप इस अकाउंट को ओपनिंग कर पाएंगे। तो अकाउंट ओपनिंग करने के लिए यहाँ पे आप अपना first name last name enter करेंगे, अपने जो डिटेल्स है यहाँ पे आप एंटर कर लेंगे। जो डिटेल्स यहाँ पे मांगी जा रही है जैसे कि नॉमिनेशन की डिटेल है तो वो आप यहाँ पे एंटर कर लेंगे। और बेसिक्स डिटेल है जो कि एक आप इंडिया में अकाउंट ओपन करते हैं उसी तरीके से आपको यहाँ पे उसी तरीके से अपनी डिटेल यहाँ पे एंटर कर लेनी है। अब आपको अकाउंट जैसी आप ये एप्लीकेशन फॉर्म का पीडीएफ का जैसे कि ये एप्लीकेशन फॉर्म को पीडीएफ को आप प्रिंट आउट निकलवा के जैसे आप इसको फिल कर लेंगे तो इसके बाद आपको क्या करना है, अपने नज़दीकी ब्रांच में जाना है जो कि आपकी मुंबई में ब्रांच हो सकती है, हैदराबाद में आपकी ब्रांच हो सकती है, एलुआ में आपकी ब्रांच हो सकती है, या फिर न्यू दिल्ली में आपकी ब्रांच हो सकती है। तो आपको इस एप्लीकेशन को अपने साथ लेकर जाना है और वहाँ पर आपको अपना आधार कार्ड।
पैन कार्ड, दो पासपोर्ट साइज़ फ़ोटोग्राफ लेकर जाने हैं और इस अकाउंट में आपको एवरेज मंथली बैलेंस आपको ऐड करने होंगे और इसके बाद ईजिली आपका अकाउंट यहाँ पे ओपन कर दिया जाता है। जैसे आपका अकाउंट ओपन हो जाता है, इसके बाद गाइस आपको चेकबुक की सुविधा यहीं पे देखने को मिल जाती है, डेबिट कार्ड की सुविधा भी यहीं पे देखने को मिल जाती है। तो गाइज़ आप यदि इस bank account को ओपन करवा लेते हैं तो गूगल प्ले स्टोर पर मौजूद इसकी मोबाइल एप्लीकेशन का इस्तेमाल करके आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। आप ऑनलाइन पेमेंट वगैरह करने के लिए, रिचार्ज वगैरह करने के लिए और इस bank account को मैनेज करने के लिए आप इसकी सहायता से सभी फैसिलिटीज़ का यूज़ कर सकते हैं। तो आई होप गाइज आज की वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही होगी, जहां पर मैंने आपको कंप्लीट जानकारी बताई है कैसे आप bank of Bahrain and Kuwait bank में अपना Saving Account कैसे ओपन करेंगे। सभी डिटेल वाइज आपको सभी जानकारी यहाँ पे दी गई है। अकाउंट opening करने का अभी कोई भी ऑनलाइन प्रोसेस नहीं है, आप ऑफलाइन ही अपने नज़दीकी ब्रांच में जाएंगे और एप्लीकेशन फॉर्म को सबमिट करेंगे तो इसके बाद आपका अकाउंट opening कर दिया जाता है और अकाउंट opening करने के बाद आपको सभी फैसिलिटीज़ यहाँ पे देखने को मिल जाएगी। यदि दोस्तों ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल है तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब अवश्य कीजिए और यदि आप इंटरनेशनल bank account के बारे में और अधिक जानकारी जानना चाहते हैं तो उसका लिंक आपको नीचे वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाए मिल जाएगा, वहाँ पे जाके उसे चेकआउट कर सकते हैं। दोस्तों मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, thank you so much.